Well, very good evening to all of you. स्वागत है आप सभी का आज के इस स्पेशल सेशन में। आज हम बात करेंगे रूट वर्ड्स और इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस पे। So are you ready guys? So सबसे पहले आज की क्वेश्चंस पे, सेगमेंट्स पे, रूट वर्ड्स पे आपको फोकस करना है। ये मत कहना सर नेम नहीं लिया आपने, क्योंकि मैंने आपको प्रीवियसली बताया है ये आपके कुछ रिकॉर्डेड सेशंस हैं, ठीक है। तो आज हम मैक्सिमम कुछ इंपॉर्टेंट इडियम्स एंड फ्रेजेस पे बात करेंगे जो रिपीटेड, और उस तरह के रूट वर्ड्स पे बात करेंगे जो एग्जाम ओरिएंटेड है, जहां से एग्जाम में क्वेश्चंस बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। एग्जाम में सिनोनिम्स और एंटोनिम्स जिन रूट वर्ड से पूछने के ज़्यादा चांसेस हैं, उन पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। So very good evening to all of you. शुरू करते हैं फर्स्ट पॉइंट के साथ। सबसे पहले हमें बात करनी है रूट वर्ड्स पे। तो सभी रेडी हैं? Are you ready guys? Yes और नो? Yes और नो? फटाफट बता देंगे। शुरू करते हैं फर्स्ट रूट के साथ, और हमारा जो पहला रूट वर्ड है वो आपके सामने है एबिल। एबिल बताता है कैपेबिलिटी, हैंडीनेस या एप्टीट्यूड की बात करता है एबिल। जैसे पहला वर्ड है हमारा कैपेबिलिटी, दूसरा वर्ड है एबिलिटी। मतलब ये एबिल रूट जब भी आता है तो ये कहीं ना कहीं योग्यता को डिनोट करता है, योग्यता या क्षमता की बात करता है कहीं ना कहीं, ठीक है। कैपेबिलिटी मतलब होता है क्षमता और एबिलिटी मतलब होता है योग्यता। अब कैपेबिलिटी और एबिलिटी में एक छोटा सा डिफरेंस होता है, पहले भी बता चुका हूँ, कोई बताएगा मुझे चैट बॉक्स में? बताओ भाई फटाफट चैट बॉक्स में, कैपेबिलिटी और एबिलिटी में क्या डिफरेंस होता है? तो कैपेबिलिटी मतलब जो डेवलप की जाती है, कैपेबिलिटी का मतलब हुआ ऐसी चीज जो डेवलप की जाती है, और एबिलिटी का मतलब वो जो ऑलरेडी है। जैसे किसी के अंदर एबिलिटी है दोनों हाथों से लिखने की, ऐसे बंदे को क्या बोलते हैं? एम्बीडेक्स्टर बोलते हैं, ठीक है। एम्बीडेक्स्टर मतलब दोनों हाथों का समानता से यूज करने वाला बंदा, या फिर कोई बंदा जो भी पढ़ता है उसे याद हो जाता है, ये बचपन से यूज की एबिलिटी, तो ये हो गई उसकी योग्यता। कैपेबिलिटी मतलब होता है क्षमता। जैसे आपको मैथमेटिक्स नहीं आता या था या इंग्लिश नहीं आता था, आपने मेहनत की और अपने आप को कैपेबल बनाया, मजबूत बनाया, कैपेबिलिटी लेके आए, ये होती है क्षमता। इनकैपेबिलिटी मतलब अक्षमता को डिनोट कर देगा कहीं ना कहीं। तो I think able word आपको सभी को क्लियर हो गया होगा। एबल कहीं ना कहीं आपकी क्षमता को डिनोट करने का काम कर रहा है, ठीक है।
अगला रूट अगर हम देखें एगन। एगन मीन्स होता है कंटेस्ट या स्ट्रगल। जैसे प्रोटेगनिस्ट, प्रोटेगनिस्ट मीन्स होता है नायक। नायक समझ रहे हैं? An important supporter of an idea और पॉलिटिकल सिस्टम। कोई भी बंदा जो सपोर्टर है किसी पर्टिकुलर आइडिया का, जैसे आप किसी चीज़ के फेवर में, जैसे आप वुमेन एम्पावरमेंट के फेवर में, तो आप क्या हैं, प्रोटेगनिस्ट हैं उस पर्टिकुलर आइडिया के। या कोई पॉलिटिकल सिस्टम है, जैसे बीजेपी हो गया, कांग्रेस हो गया, आम आदमी पार्टी हो गया, अलग अलग पार्टीज हैं, उनके अलग अलग प्रोटेगनिस्ट हैं, मेन लीडर हैं, मुखिया हैं, उसको आप प्रोटेगनिस्ट बोल सकते हैं। एंटागनिस्ट मीन्स होता है अपोनेंट्स, मतलब विरोधी से रिलेट करेगा एंटागनिस्ट। मतलब कोई भी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी, उसका कोई विरोधी है, आप किसी आइडिया के फेवर में हैं और कोई और बंदा जो है वो उस चीज़ के डिसफेवर में है, तो वो उसका क्या है, एंटागनिस्ट है। एग्नी, एग्नी मीन्स होता है एक्सट्रीम फिजिकल और मेंटल सफरिंग। एक्सट्रीम फिजिकल और मेंटल सफरिंग मतलब एक्सट्रीम लेवल पे जो आप सफर कर रहे हैं, वो फिजिकल सफरिंग भी हो सकता है, मेंटल सफरिंग भी हो सकता है। आपको चोट लगा और बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, इसको एग्नी बोल सकते हैं। किसी ने कुछ बोल दिया और आपको अंदर से बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, मतलब मेंटल सफरिंग, इसको भी आप एग्नी से रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो प्रोटेगनिस्ट मीन्स हो गया नायक, एग्नी मीन्स हो गया तीव्र पीड़ा, that could be physical और मेंटल। ठीक है, और एंटागनिस्ट मीन्स हो गया अपोनेंट या विरोधी। सबको क्लियर है ये वर्ड? आगे बढ़े, बिल्कुल स्पीड में चीजों को अप्रोच करते हुए चलेंगे और सीखते हुए चलेंगे। Next one M. M relate करता है लव या फ्रेंड से। जैसे अमेचर, अमेचर मीन्स क्या होता है, शौकिया। अमेचर को रिलेट कर सकते हैं हम किससे, शौकिया से। जैसे किसी के अंदर अमेचरिश हैबिट है किसी पर्टिकुलर वर्क को करने की, किसी के अंदर अमेचरिश हैबिट है कहीं सॉन्ग गाने की, सिंगिंग करने की, मतलब जो प्रोफेशनली किसी काम को नहीं कर रहा है। शाम को खेल रहे हैं आप, गेम वगैरह कुछ खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, लेकिन ये आपकी शौकिया हैबिट है, एमेचरिश हैबिट है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट हो गया। अगला एमेचरी। एमेचरी मीन्स होता है who loves makeup, श्रृंगार प्रिय। ये आपको MIC classes में भी बताए हैं इस तरह के रूट्स मैंने पहले। तो एमेचरी मीन्स होता है श्रृंगार प्रिय, जिनको बताएं उनका रिकैप पूरा होगा अच्छे से। श्रृंगार प्रिय मतलब who loves makeup. वैसे मेकअप करना अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, मेकअप करने में कोई बुराई नहीं है, अपने आप को अच्छा दिखाने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन आपको मैंने एक चीज़ बोली थी, कभी भी अपने आप को वो मत दिखाओ जो नहीं हो, जो हो जैसे हो बहुत अच्छी हो, ठीक है, हमेशा याद रखो ये बात। तो एमेचरी मीन्स होता है श्रृंगार प्रिय। अगला क्या हो गया? एट्रॉक। एट्रॉक वर्ड रिलेट करता है क्रूएल या क्रूएलिटी को। मतलब किसी के अंदर जैसे कभी कभी रहता है ना, आपने देखा होगा कि क्रूएलिटी से related crime, crimes full, atrocious crimes को मैंने रिलेट कर दिया। कोई एक ऐसा क्राइम है जो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बुरा है। वैसे एट्रोसिटी मीन्स होता है अत्याचार और एट्रोशियस मीन्स होता है अत्याचारपूर्ण या अत्याचारी। किसी बंदे के लिए अगर मैंने एट्रोशियस वर्ड का यूज किया तो इसका मतलब होगा अत्याचारी, और एट्रोसिटी मीन्स मैंने क्या बोला, अत्याचार होता है, ठीक है। अब इसको रिफर करना या रिलेट करना है तो कैसे करना है? एक बंदा जो दूसरों पे अत्याचार कर रहा है, अत्याचार का मतलब क्रुएलिटी के साथ कुछ भी करना, किसी का किसी ने मर्डर किया, बहुत बुरी तरह से किया, तो that could be. किसी को किसी ने मारा, पहले उसकी बॉडी के पार्ट्स अलग कर दिए, उसके बाद उसे मारा, सोचो कितना ज़्यादा उसको दर्द हुआ। तो ये जो उसने काम किया है वो कैसा काम है? ये एट्रोसिटी है, और वो बंदा क्या है? एट्रोशियस। समझ में आ गई बात मेरी, मैं क्या कह रहा हूँ? यस और नो? सबको क्लियर है? तो एट्रॉक जब भी ATROC, ये वर्ड्स, ये लेटर्स जब भी किसी वर्ड में आएंगे तो ये कहीं ना कहीं क्रुएलिटी को दिखाएंगे। अब ये ज़रूरी नहीं है स्टार्ट में ही आएंगे, मिडिल में आएंगे, लास्ट में आएंगे, कहीं भी ATROC ये रूट वर्ड जब भी आपको मिलेगा तो ये कहीं ना कहीं क्रुएलिटी को दिखाएगा, ठीक है। अब इससे रिलेटेड यही दो वर्ड्स नहीं है, कई हैं, बाकी आपको सर्च आउट करने हैं। मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि इस रूट वर्ड से आप कई हजारों लाखों वर्ड्स को याद कर सकते हो, ठीक है। अगला क्या है? अग। अग मीन्स होता है इंक्रीज करना। इंक्रीज करना मतलब किसी चीज को बढ़ाना, ऐसे आप अग को रिलेट कर सकते हो। जैसे पहला है अगमेंट। अगमेंट मतलब वृद्धि करना। मान लीजिए कोई चीज थी 5 फुट की थी, आपने 2 फुट और उसको बढ़ा दिया, 7 फुट का कर दिया। 5 फुट का था, 7 फुट का, अब ये टोटल हो गया 7 फीट। तो this is called augment, वृद्धि करना, बढ़ाना। अगस्त मीन्स होता है प्रतापी। वैसे जुलाई के बाद भी अगस्त आता है, स्पेलिंग सेम होता है उसका भी। यहाँ पे अगस्त बोलते हैं इसको। अगस्त मीन्स होता है प्रतापी। Having great importance increasing day by day, जिसकी इंपॉर्टेंस डे बाय डे बढ़ती जा रही है, उसको आप अगस्त से रिलेट कर सकते हैं। अगला है ऑगरी।
ऑगरी और ऑगर। ऑगरी मीन्स होता है the sign of what might happen in future. Future में क्या होने वाला है इस चीज का साइन है ऑगरी। जैसे कोई आपको आपका भविष्य बता रहा है किसी भी पर्टिकुलर चीज को लेके, या फ्यूचर में ऐसा होने वाला है। अगर मैं फ्यूचर के बारे में बात कर रहा हूँ भाई, तो प्रेजेंट में कुछ जोड़ के बता रहा हूँ ना। अच्छा, मैंने कहा फ्यूचर में ऐसा हो जाएगा, कल तुम जब वहां जाओगे तो ऐसा होगा, तो कहीं ना कहीं आज में कल को ऐड करके तभी तो बोल रहा हूँ ना फ्यूचर के बारे में, कल होगा ऐसा। समझ में आया? टाइम को ऐड करके ही बोला जा रहा है। ऑगरी जो दी जा रही है, जैसे भविष्यवाणी अगर मैं कर रहा हूँ, प्रिडिक्शन कर रहा हूँ किसी चीज को लेके, वो प्रेजेंट में ऐड करते हुए तो बोल रहा हूँ, सीधी सी बात है। ऑगर मीन्स होता है भविष्यवक्ता। जो बंदा भविष्यवाणी कर रहा है उस बंदे को ऑगर बोलते हैं। जो बंदा भविष्यवाणी कर रहा है ऐसे बंदे को ऑगर बोलते हैं, ठीक है, भविष्यवाणी करने वाला बंदा। तो अगमेंट मतलब किसी चीज में वृद्धि कर देना। अगस्ट मीन्स प्रतापी, जिसकी इंपॉर्टेंस बढ़ती जा रही है। ऑगरी मतलब भविष्यवाणी करना या किसी भी चीज का कोई भी साइन जिससे फ्यूचर के बारे में पता चल रहा है कि ऐसा अब होने वाला है। और ऑगर मीन्स होता है भविष्यवक्ता, जो भविष्यवाणी कर रहा है, प्रेडिक्टर जो बंदा है, उसको आप ऑगर से रिलेट कर सकते हैं। सिंपल सा वर्ड। तो अग क्लियर हो गया सबको? ओके, नेक्स्ट रूट वर्ड है कार्ड। कार्ड मीन्स गर्म से रिलेट कर सकते हैं। जैसे स्काल्ड, स्काल्ड मीन्स होता है भूनना। भूनना, भूनना मतलब भुट्टे को भूनना, भुट्टा मतलब मक्का, मक्के को भूना जाता है ना, भून के खाते हो, ठीक है। कोई भी चीज ऐसी जिसको आप आग पे भून के खा रहे हो, तो जो ये भूनने की प्रक्रिया है इसको बोलते हैं स्काल्ड। समझ में आ गया? आग पे पकाना किसी चीज को, ऐसे रिलेट कर सकते हैं। कल्ड्रोन मीन्स होता है कढ़ाई, आप सभी जानते हैं। और कल्ड्रोन में क्या सब्जी वगैरह कैसे बनाते हो, गर्म करके बनाते हो ना, सीधी सी बात है। तो कार्ड, CALD, जब भी किसी वर्ड में आएगा वो हॉट से रिलेट करेगा, गर्म से रिलेट करेगा। सिंपल सा रूट वर्ड है। आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सिने। सिने मतलब मोशन पिक्चर से डिनोट कर रहा है सिने। जैसे motion picture, cinematic, cinema, cinematography, तो कहीं ना कहीं ये चलचित्रों की बात कर रहे हैं। चाहे हम सिनेमेटिक की बात करें, चाहे हम सिनेमा की बात करें, चाहे हम सिनेमेटोग्राफी की बात करें, मोशन पिक्चर को ये डिनोट करता है सिनेमा। सिनेमा का मतलब ये चलचित्र, ऐसे चित्र जो चल रहे हैं, मूव कर रहे हैं, उसी को तो सिनेमा बोलेंगे ना, ठीक है। चलिए, पहले क्या होता था, पहले की अगर आप मूवीज देखेंगे तो क्या होता था, चीज़ें रुक रुक के चल रही होती थी। जैसे कभी कभी नेटवर्क कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम या कुछ भी प्रॉब्लम कैमरे में, तो क्या हो रहा है, चीज़ें फंस फंस के चल रही हैं, ठीक है। ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट वन, तो सिनी मीन्स क्या हो गया, मोशन पिक्चर से रिलेट कर दिया। अब हम बात करेंगे इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस पे। आप सभी के आंसर्स मैं देख रहा हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, हाँ बिल्कुल मैं आपके साथ चैट बॉक्स में हूँ, सबके आंसर देख रहा हूँ कंटिन्यू इस टाइम पे। तो अब अगर हम इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस की बात करें तो इसमें कई क्वेश्चंस ऐसे हैं जो हम कर चुके हैं, कई ऐसे क्वेश्चंस हैं जो रिपीटेड हैं, जो आपके एग्जाम में कई बार आ चुके हैं। तो I hope काफ़ी अच्छा आप स्कोर करने वाले हैं सभी। तो सभी रेडी हैं, सभी रेडी हैं इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए? यस और नो? यस और नो? सभी रेडी हैं? शुरू करें इडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस। चलो फर्स्ट क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं और देखते हैं आखिर फर्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कहना चाहता है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, to wrangle over an ass's shadow. एक एश मतलब गधे की शैडो पे रेंगल ओवर करना। चलो फटाफट देखो और पिक करो अपना आंसर। Very good. अच्छा, wrangle over in an ass's shadow, इसका एक्चुअल मतलब क्या होता है? देखो सभी का आंसर करेक्ट है, वेरी गुड एवरीवन। एक्चुअल में मीनिंग इसका होता है जो छुटपुट ट्राइफल्स चीजें होती है ना, छुटपुट चीजें, उनके ऊपर झगड़े करना, लड़ाई करना, इसको आप रिलेट कर सकते हैं wrangle over an ass's shadow. To act in foolish way, to waste time on petty things, to do something funny. Actual answer हमारा क्या जाएगा, बी पार्ट जाएगा। तो जो भी एस्पिरेंट्स हमारे बी पार्ट पिक कर रहे हैं, नो डाउट उन सभी का सिक्सर लग चुका है। वेरी गुड एवरीवन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन आखिर हमसे क्या कहना चाहता है। तो wrangle over an ass's shadow का एक्चुअल मीनिंग क्या हुआ? टू क्वेरल ओवर ट्राइफल्स, जो छुटपुट चीजें होती है उन पे झगड़े करना, बहस करना, लड़ाई करना। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट क्वेश्चन होता है हॉब्सन्स चॉइस। हॉब्सन्स चॉइस को रिलेट करो, कैसे रिलेट कर सकते हो आप? देखो एक बार फटाफट। हॉब्सन्स चॉइस करा चुका हूं पहले भी, फटाफट देखो और पिक कर दो आंसर।
देखो सबसे पहले तो हॉब्सन्स चॉइस का मतलब समझ लो क्या होता है। हॉब्सन्स चॉइस मीन्स होता है, हॉब्सन्स चॉइस मीन्स होता है the choice of taking all or nothing at all. The choice of taking all or nothing at all. चाहिए तो पूरा चाहिए, नहीं तो नहीं चाहिए। ये छोटे छोटे बच्चे होते हैं, अगर उसको आप चॉकलेट दो और उसके सामने थोड़ा सा चॉकलेट को तोड़ दो, खुद खा लो और अब उसको चॉकलेट दो जरा। अगर कोई जिद्दी बच्चा है ना, वो वही चॉकलेट वहीं पे फेंक देगा, तो दूसरा लेके आओ रैपर में पैक वाला, मेरे सामने खोल के मुझे दो। समझ में आया हॉब्सन्स चॉइस क्या होता है? The choice of taking all or nothing at all, accept or leave the offer, या फुली एक्सेप्ट करना या फुली लीव कर देना, सिरे से खारिज कर देना किसी चीज को। This is called Hobson's choice. Feeling of insecurity, कोई चांस नहीं है। Excellent choice, feeling of strength, आपका एक्चुअल आंसर जाएगा D part, the choice of taking all or nothing at all. ये ऑप्शन में लास्ट टाइम आपके एग्जाम में आ चुका है, याद रखना। The choice of taking all or nothing at all. अगला पॉइंट है हमारा, very good everyone, to fly off the handle. Gadar movie देखी है ना आप सब? सनी देओल जी क्या करते हैं, नल को उखाड़ देते हैं, टैप को उखाड़ देते हैं पूरा। तो एक्चुअल में हैंडल को उखाड़ के फेंक देना, फ्लाई ऑफ कर देना, मतलब क्या, बंदा गुस्से में होगा ना। अब उन्होंने भी जो वो किया था रियल में भले ही ना किया हो, लेकिन दिखने में तो गुस्से में ही किया था ना। हैंडल को उठा के कोई बंदा फ्लाई ऑफ कर रहा है, मतलब क्या, गुस्से में। तो लूज वंस टेम्पर, ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं इसको। चलो फटाफट पिक करो आंसर, मैंने तो पहले ही बताना शुरू कर दिया, अब तो सभी को आंसर पता ही चल गया। चलो कोई नहीं, कर दो फटाफट, इस बार सबका सिक्सर लग रहा है। Very good. To fly off the handle को हम रिलेट कर सकते हैं किससे, टू लूज वंस टेम्पर से, बिल्कुल। C part would be the correct answer. To take off कोई चांस नहीं है। To be To be different, dislocate, एक जगह से दूसरे जगह चले जाना, कोई चांस नहीं। तो आपका जो एक्चुअल आंसर जाने वाला है that is what? C part. C part would be the correct answer. Very good everyone. Next question, to keep the ball rolling. पहले आप करिए फिर मैं करता हूँ, स्पीड में करेंगे, बिल्कुल रैपिड फायर राउंड चलना चाहिए हमारा। सबको टिक के बैटिंग करनी है। सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा फैला दो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते चलो भाई, लाइक और शेयर करते चलो, जिससे ये सेशन हर एस्पिरेंट तक पहुंच सके। ठीक है। To keep the ball rolling मतलब बॉल को आगे बढ़ाते रहना, रोल करते रहना। अब इसको कैसे रिलेट कर सकते हैं? कोई भी कन्वर्सेशन चल रहा था, मान लीजिए आपका और हमारा किसी चीज़ के ऊपर डिस्कशन चल रहा है, उसको आगे बढ़ाते रहना, आगे चलाते रहना, ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं to keep the ball rolling. To keep the conversation going, to keep the conversation going, this would be the correct phrase. To work constantly, to earn more and more, to make the best use of, कोई चांस नहीं। आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that is what? A part. अगर हम अदर ऑप्शंस की बात करें, लगातार काम करना, ज़्यादा से ज़्यादा पैदा करना, अर्न करना कुछ भी पैसा वगैरह, to make the best use of, किसी चीज़ का सबसे अच्छा यूज़ करना, कोई चांस नहीं। आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be first part. Very good. Next question, to keep the wolf away from the door. Wolf को डोर से दूर रखना। एक्चुअल में इसका आंसर ज़्यादातर एस्पिरेंट्स ने एग्जाम में गलत ही किया है और कई बार गलत कर चुके हैं और कई बार एग्जाम में आ भी चुका है। फटाफट देखिए और पिक करिए अपना आंसर। ज़्यादातर एस्पिरेंट्स एग्जाम में क्या करते हैं, इसका आंसर बी वाला पार्ट पिक करते हैं। समझ में आया? लेकिन ये गलत है। To keep off an unwanted और अनडिजायरेबल पर्सन, हम वुल्फ को रिलेट कर लेते हैं ऐसा अनवांटेड या अनडिजायरेबल पर्सन जिसे हम नहीं चाहते कि वो हमारे घर में है, हम ऐसे वुल्फ को रिलेट करते हैं और वहाँ से चीज़ों को अप्रोच करते हैं जो गलत हो जाता है। To keep the wolf away from the door का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है? To keep away from extreme poverty, गरीबी को अपने आप से दूर रखना, गरीबी से दूर रहना, एक्सट्रीम लेवल की जो पॉवर्टी होती है, गरीबी होती है, उससे बचना। This is called to keep the wolf away from the door. Actual में जो हमारा आंसर होगा that is C part. दिमाग में रखिएगा इसको। टू कीप अलाइव, जिंदा रहना, to hold the difficulties and dangers in check, difficulties और डेंजर्स को कंट्रोल करना, कोई चांस नहीं।
आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be C part. Next question, to give a rap on knuckles. To give a rap on knuckles. फटाफट देखो और पिक करो अपना answer. Your time starts now. Sir knuckles means उंगली की गांठ होता है, नकल्स, और ये नकल्स से रिलेट भी नहीं होगा। Very good. To give a rap on knuckles. To eulogize someone. Eulogize means होता है किसी की तारीफ करना, प्रशंसा करना, गुणगान गाना, that is eulogize. Chastise मतलब दंडित करना, किसी को दंड देना, टाइप से पनिश करना। कंडेम्न मीन्स आलोचना करना। रिब्यूक मीन्स होता है फटकारना। To give a rap on knuckles, इसका एक्चुअल मीनिंग होता है टू रिब्यूक, किसी को फटकारना बहुत बुरी तरह से, ठीक है। जैसे आप इसको रिलेट करने के लिए सीधा सीधा बोल सकते हैं कि किसी को किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए, जैसे कोई बंदा अपनी जो फिंगर्स हैं उनको चटका रहा है, नकल कर रहा है, तो फिर क्या उससे बोला जाता है, उसे डांटा जा रहा है कि नहीं दोबारा उंगलियां मत चटकाना। जैसे बच्चे होते हैं ना, ऐसे कर रहे हैं, ऐसे करके देखो नकल हो भी गई है फिंगर्स, ठीक है, तो उसको फटकारा जा रहा है कि नहीं नहीं नकल नहीं करना, फिंगर्स को चटकाओ मत, बैठ के उंगलियां मत चटकाओ। समझ में आया? जैसे कुछ लोग नेल च्यूइंग करते रहते हैं, देखा है आप लोगों ने, ठीक है, उनको मना किया जाता है, कुछ तो बड़े हो जाते हैं फिर भी वही कर रहे होते हैं, ठीक है। चलो, तो फटकारने से रिलेट कर सकते हैं आप इसको, ठीक है ना। Next one, the boy turned a deaf ear to the pleadings of all his well-wishers. Turned a deaf ear. Turn a deaf ear का एक्चुअल मीनिंग होता क्या है, पहले ये बताओ फटाफट, फटाफट देखो और बताओ। Turned a deaf ear actual meaning क्या होता है? अब डीफ ईयर तो किसी का, वैसे डीफ मतलब तो बहरा होता है, टर्न्ड अ डीफ ईयर मतलब ध्यान ना देना। किसी ने कुछ कहा और बंदे ने क्या किया, सुना अनसुना कर दिया। एक एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम देखें, जैसे आप निकल रहे हैं मार्केट जाने के लिए या कोचिंग जाने के लिए, कहीं भी बाहर जाने के लिए, और आपके फादर ने आपसे बोला कि एक गिलास पानी दे देना या एक गिलास पानी ले आना। आपने सुना लेकिन आपने अनसुना कर दिया। वैसे ये बहुत ही गलत चीज़ है, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको बस। तो अब you have turned a deaf ear, आपने सुन के भी अनसुना कर दिया उस चीज़ को। तो एक्चुअल आंसर हमारा क्या होगा बताओ ज़रा फटाफट चैट बॉक्स में सभी। एक्चुअल आंसर क्या होगा? एक्चुअल में तो हमारा आंसर कौन सा जाएगा? B part. B part, did not pay attention, ध्यान ना देना। लिसेंड केयरफुली, लिसेंड केयरफुली तो मतलब हो गया ध्यानपूर्वक किसी बात को सुनना, this is listened carefully. Was deadly opposed, कोई चांस नहीं है। पोस्ट इनडिफरेंट, कोई चांस नहीं है। पोस्ट इनडिफरेंट मतलब कोई बंदा जिसको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, जैसे कोई बंदा एक्सपायर हो गया और he has posed indifferent, वो चुपचाप शांति से खड़ा हुआ है, उसको ना दुख है ना खुशी है, चुपचाप शांति से एज अ फॉर्मेलिटी खड़ा हुआ है। समझ में आया? चल, सो आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा, डेडली अपोज्ड मतलब बहुत ज़्यादा किसी बंदे से घृणा रखना, किसी के आइडिया से घृणा रखना कि भाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसे रिलेट कर सकते हैं आप, ठीक है। तो आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be B part. अगला पॉइंट हो गया, we should do away with the present examination system. Do away with, you need to identify the meaning of do away with. इस पर्टिकुलर idiom का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है ये आपको बताना है, सोच समझ के प्रिक करना। Your time starts now. अच्छा, अगर हम प्रेजेंट एग्जामिनेशन सिस्टम की बात कर रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए उसको? प्रोहिबिट मीन्स होता है रोक लगाना या रोकना, एक्सटेंड मीन्स होता है बढ़ाना, डिमोलिश मीन्स होता है समूल विनाश करना, किसी चीज को नष्ट करना, पूरी तरह से विनाश कर देना। एबॉलिश मीन्स होता है किसी चीज को समाप्त करना या एक तरह से समाप्त करना, किस लिए? नई शुरुआत के लिए। This is called abolish. ठीक है, एबॉलिश मतलब क्या होता है? किसी चीज की, जैसे कोई बुराई है सोसाइटी में तो उसे हमने क्या किया, एबॉलिश कर दिया। कुछ भी एक ऐसी एक्टिविटी है जो बुरी है, आपको लग रहा है बुरा है और उसको अच्छा किया जा सकता है, तो आपने उस एक्टिविटी को एबॉलिश करके नई शुरुआत कर दी उस चीज़ की।
जैसे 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 कुछ भी हो सकता है। सोसाइटी के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी है जिसका साइंटिफिक रीज़न है जिनके पीछे, जैसे आपको बताया जाता है कि आप साउथ में फेस करके ना सोएं, या फिर मंदिर की जो घंटियाँ होती हैं उससे क्या फ़ायदा होता है, या तांबे के बर्तन में पानी पीने से क्या फ़ायदा, तो उसके साइंटिफिक फैक्टर्स भी आ गए हैं। आप सभी जानते हैं अब इन सब चीज़ों के फ़ायदे क्या हैं, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बुराइयां भी हैं। बुराइयां में कुछ चीज़ों की जो लोगों का कहना रहता है कि जो भगवान को दूध चढ़ाया जाता है वो नालियों में जाता है, वो बर्बाद नहीं होना चाहिए। तो कुछ लोगों ने क्या किया, कुछ लोगों ने देखो इसका प्रैक्टिकल सा अप्रोच क्या किया, उन्हें दान करना था, उन्होंने क्या किया, एक दूध का पैकेट खरीदा और उसको शंभूनाथ जी पे चढ़ा दिया, और उसके बाद किसी गरीब को जाके वो पैकेट दान दे दिया। दोनों काम हो गए, शंभूनाथ जी को भी मिल गया, मतलब हमारी जो आस्था है अंदर से वो भी पूरी हुई, और एक साइड से क्या हुआ, किसी भूखे बच्चे का पेट भी भर गया। समझ में आ रही है मेरी बात में क्या कह रहा हूँ? तो हमने एक सिस्टम को एबॉलिश करके दूसरा अपनाया। सेम कंडीशन यहाँ भी है। प्रेजेंट एग्जामिनेशन सिस्टम को रिफॉर्मेशन की ज़रूरत है, बदलाव की ज़रूरत है। एक्चुअल में हमारा जो आंसर जाएगा that is what, D part. सबको क्लियर हुआ? एक बार बताओ, सबको क्लियर हुआ? यस और नो? चलो next one, he is plain simple and sincere man, he will always call a spade a spade. वो बंदा जो है सिंपल और सिंसियर इंसान है, बिल्कुल सीधा साधा सिंपल इंसान है, वो हमेशा स्पेड को स्पेड ही कहेगा। वैसे स्पेड मीन्स फावड़ा होता है। चलो फटाफट देखो और पिक करो answer. Call a spade a spade, क्या मीनिंग हो सकता है इस पर्टिकुलर इडियम का? Call a spade a spade, क्या मीनिंग हो सकता है इस पर्टिकुलर इडियम का? Very good. तो call a spade a spade का मतलब क्या होता है? Be outspoken in language. कोई बंदा जो आउटस्पोकन है, जैसे को तैसा कहना। Call a spade a spade का मतलब क्या होता है? जैसे को तैसा कहना, मतलब जो जैसा है उसे वैसे का वैसे ही कहना, ना तारीफ ना बुराई, सीधी सी बात है। किसी ने पूछा कैसा लग रहा हूँ, जैसे हो वैसे लग रहा हो, समझ आया ना, अच्छे लग रहा हो ना बुरे लग रहे हो। अब कोई बंदा कह रहा अरे क्या बात, क्या लग रहा है, लग कुछ भी नहीं हो फिर भी क्या लग रहा है। कोई बंदा कह रहा बुरे लग रहे हो, तो जैसा था वैसा बोल दिया बंदे ने, जैसे डेली लगते हो वैसे आज भी लग रहे हो, आज क्या नया है, कुछ खास तो है नहीं। Out spoken in language, frankly spoken person से रिलेट हम कर सकते हैं, जो फ्रैंक बोलता है बिल्कुल ठीक है, सीधे सीधे, सीधी बात, नो बकवास, समझ गए ना। कॉल अ स्पेड अ स्पेड का मतलब stand by his friends and relatives, जो हमेशा साथ खड़ा रहता है अपने फ्रेंड और रिलेटिव्स के साथ खड़ा रहता है, मतलब उनका सपोर्ट करता है, ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं। हेल्प नीडी पर्सन, कोई चांस नहीं है। Put up a simple dress, एक सिंपल ड्रेस पहनना। Sacrifice his life for others, अपनी लाइफ को दूसरों के लिए सेक्रीफाइस करना, बलिदान करना, कुछ कोई चांस नहीं है। तो आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that would be third part, third part would be the correct answer. Next one, get the sack, कर चुके हैं पहले भी हम, फटाफट देखो और पिक कर दो आंसर। गेट the sack को रिलेट करो। सो गेट the sack को हम कैसे देख सकते हैं, जिसे कहते हैं ना बोरिया बिस्तर बांध के निकल लेना, बोरिया बिस्तर बांध के निकल लेना, this is called get the sack. Get the sack को आप, गेट सैक मीन्स होता है बोरा, तो गेट the sack means होता है डिसमिस फ्रॉम, मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी से किसी बंदे को निकाल दिया गया। Now he has get sack, get the sack. तो गेटिंग प्रमोशन तो कोई चांस होगा ही नहीं, जब फायर कर दिया गया, get fired from the job, get dismissed from the job, this is called get the sack. To get a surprise, बिल्कुल सरप्राइज तो मिल ही जाएगा। टू गेट अ लीव, छुट्टी लेना, कोई चांस नहीं। आपका जो एक्चुअल आंसर जाएगा that is second part. आज मैंने होमवर्क ऐड नहीं किया है। कल की जो क्लास है आपकी, कल की जो क्लास है उसमें मैं मिक्स्ड क्वेश्चंस पे बात करूंगा। इन मिक्स्ड क्वेश्चंस में मीन्स कल जो 14th की क्लास है आपकी, 14 जुलाई, उसमें आपको errors, sentence improvement, misspelled words, ये सारे सेक्शंस मिलने वाले हैं, ठीक है, all in one particular class, ठीक है। तो कल का सेशन इन सारी चीज़ों पे बेस होने वाला है, तैयार रहिए कल के लिए। अगर सेशन में मज़ा आया हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब करिए। इसके तुरंत बाद जो भी आपका सेशन है, यूट्यूब सेशन, उसे सभी ज्वाइन करेंगे। Thank you everyone, thank you.